मेवात के तावड़ू में शनिवार को पितृपक्ष की अमावस्या के अवसर पर श्री शनि पीठ ढिढारा में संत समागम का आयोजन किया गया है, जिसमें श्री श्यामगिरी गौशाला के संरक्षक एवं शिव शनि पीठाधीश्वर श्री महंत नरेश गिरी महाराज को सर्वसम्मति से श्री शंभु षडदर्शन मंडल जिला गुरुग्राम एवं मेवात का अध्यक्ष चुन लिया गया है। श्री सिद्ध शिव शनि पीठ ढिढारा में शनिवार को सर्व पितृ अमावस्या के अवसर पर महंत नरेश गिरी के साधन्य में श्री संत शंभु दल षडदर्शन मंगल का बैठक का आयोजन किया गया है, जिसमें बड़ी संख्या में संत महात्माओं ने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। महंत नरेश गिरी ने वहां उपस्थित संत महात्माओं और श्रद्धालुओं को सर्वपितृ अमावस्या और नवरात्रि पर्व की शुभकामनाएं देकर इस सम्मेलन की शुरुआत की गई है। इस अवसर पर सभी संतों ने एक स्वर में सभी लोगों से सनातन धर्म को मजबूत करने का आह्वान किया गया है और सनातन धर्म के विभिन्न संप्रदायों में एकीकरण का भाव प्रकट किया। संत समागम में निर्णय लिया गया है कि सनातन धर्म से संबंधित संत महात्मा, पंडित, पुजारी व अखाड़े से संबंधित किसी का भी निराधार सहन नहीं किया जाएगा। किसी भी मठ, मंदिर या गौशाला अन्य सनातनी महाराज पर कोई विपदा आती है तो सभी संत समाज एकजुट हों, मदद के लिए तैयार रहेंगे। हर तीन वर्ष बाद मंडल के सभी पदाधिकारियों का चुनाव सर्वसम्मति से किया गया है। बैठक में पदमगिरी गुरु श्रवणगिरी को मुख्य कोतवाल के पद पर चुना गया है। इसके अतिरिक्त नारायण भारती को भी कोतवाल की जिम्मेदारी दी गई है। संरक्षण पद श्री महंत श्यामगिरी महाराज हेली मंडी जाटौली रामपुर मोट, मंडल उपाध्यक्ष नैना बीरीराम महात्मा को और मंडल महामंत्री सहजानंद गिरी महाराज रानौली प्राणपुर तथा सचिव महंत कौशल गिरी महाराज बिलासपुर गुरुग्राम को चुना गया है। आप देख रहे हैं नूह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और रोजाना देखते रहिएगा जिले की तमाम छोटी बड़ी खबरें।